हेलो एवरीवन, जय सिया राम जैसा कि आप सभी लोग जानते ही हैं कि adhik Maas चल रहा है और adhik Maas में दान पुण्य का बहुत महत्व होता है। ऐसा माना जाता है कि adhik Maas में या पुरुषोत्तम मास में अगर आप कोई दान करते हैं तो उसका आपको दस गुना होके फल मिलता है। और adhik Maas, पुरुषोत्तम मास या मल मास में मालपुओं के दान का बहुत ज़्यादा विशेष वर्णन किया गया है, विशेष रूप से बताया गया है मालपुए का दान। तो आज की वीडियो में हम यही देखेंगे कि आप मालपुए किस तरह से दान कर सकते हैं, कितने दान करने हैं, कहाँ दान करने हैं, किस तिथि को दान करने हैं और किन बातों का आपको विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए। और इस बार जो है विशेष रूप से सावन के साथ हमारा पुरुषोत्तम मास आया तो इसका जो है फल और ज्यादा बढ़कर मिलेगा। तो इसमें आप दीपदान कैसे कर सकते हैं उसकी वीडियो भी ऑलरेडी चैनल पे आ चुकी है। एक दीपदान आप कैसे करना चाहते हैं तीन सौ पैंसठ बाती का, तो वो भी है वीडियो। और अगर आप पांच दिए दीपदान करना चाहते हैं तो वो आप कैसे कर सकते हैं, वो वीडियो भी है, उन्हें भी जरूर देखिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो देखिए सबसे पहले आप मालपुए बना लीजिएगा। तो आप आटे से मालपुए बनाएंगे, आप चाहे तो मावा खोआ वगैरह डाल के भी बना सकते हैं, नहीं तो आप बहुत सिंपल तरीके से जैसे बनाते हैं वो बना सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि मैं आपको रेसिपी बताऊं तो आप मेरे को कमेंट कर दीजिएगा, मैं रेसिपी भी आपको सेंड कर दूंगी। तो देखिए हमें देसी घी के बनाने होते हैं, हो सके तो आप ज़रूर से देसी घी के बनाइएगा, नहीं तो फिर अगर आपका नहीं है सामर्थ्य तो जो आप खुद खाते हैं उसमें आप बना सकते हैं, क्योंकि देखिए कुछ ना करने से बेहतर है कुछ कर लेना। तो यहाँ पे मैं देसी घी में बना रही हूँ, आप चाहें तो डीप फ्राई करके भी बना सकते हैं, लेकिन इस तरह से अगर आप शैलो फ्राई करके बनाना चाहें तो आप इस तरह भी बना सकते हैं। तो देखिए हम इस तरह से बना लेंगे। अब बात कर लेते हैं आपको बनाने कितने हैं। तो देखिए गिनती में आपको तैंतीस यानी कि थर्टी थ्री मालपुए बनाने हैं। तो देखिए यहाँ पे इस तरह से आप मालपुए बना लीजिएगा। आप साइज में बड़े या छोटे भी बना सकते हैं। और अब आप पूछेंगे कि मालपुए ही क्यों, रसगुल्ला या जलेबी क्यों नहीं? तो देखिए मैं आपको बता दूं कि जब आप मालपुए बनाएंगे और जो उसमें छेक होते हैं ना, ऐसा माना जाता है कि जितने छेक उसमें होंगे उतने ही जन्मों से, नरकों से हमारे जो पूर्वज हैं, जो हमारे बड़े पितर हैं, उन्हें जो है मुक्ति मिलती है। तो देखिए इस तरह से जैसे ये छेक होंगे ना, उतने ही जो है उनके कष्ट कटते हैं। तो इसीलिए मालपुए का विशेष रूप से वर्णन किया गया है। साइज जैसा कि मैंने आपको बताया आप बड़ा छोटा बना सकते हैं। मैं यहाँ पे छोटे छोटे से ही बना रही हूँ, मतलब जैसे मालपुए होते हैं उस तरह का ही बना रही हूँ। आप चाहे तो इससे छोटा भी बना सकते हैं और या फिर आप चाहें तो इसे थोड़ा बड़ा भी बना सकते हैं। और आप चाहें तो चीनी से भी बना सकते हैं, लेकिन अगर आप गुड़ से बनाएंगे तो उनका जो है विशेष महत्व रहता है। तो आप गुड़ से बना लें तो अच्छी बात है, नहीं तो आप चीनी से भी बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आप चाशनी वाले भी बना सकते हैं। सिंपली आपको मालपुए बनाने हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया आप अपने सामर्थ्य के हिसाब से कैसे भी बना सकते हैं। तो इस तरह से हम मालपुए बना लेंगे। अच्छे से उन्हें पका के हमें सेक लेना है, कच्चे नहीं रहने चाहिए बिल्कुल भी। तो देखिए यहाँ पे हम बना लेंगे और गिनती कर लीजिएगा आप, तैंतीस होने चाहिए, ना तैंतीस से ज़्यादा बनाने हैं ना कम बनाने हैं। आप एक्स्ट्रा बना सकते हैं, जैसे बाद में बना लीजिए। और इसमें से जो है आप अपनी फैमिली में किसी को भी ना खाने दें, वो आप अलग से बना लीजिएगा। तो देखिए मैंने यहाँ पे तैंतीस बना लिए हैं, तो एक जगह पे मैंने नौ रखे हैं, बाकी तीन जगह पे मैंने आठ आठ रखे हैं। तो इस हिसाब से मेरे तैंतीस हो गए हैं, आठ चौक बत्तीस और एक तैंतीस। उसी के साथ साथ मैं यहाँ पे कुछ दक्षिणा रख लूंगी, क्योंकि दक्षिणा जब हम कुछ भी चीज़ में रखते हैं ना, तो अगर हमारी कोई त्रुटि हो जाती है, कम पेशी रह जाती है कोई, तो वो उससे जो है पूर्ण हो जाती है।
तो यहाँ पे देखिए मैंने दक्षिणा रख लिया, आप अपने यथाशक्ति अनुसार कुछ भी दक्षिणा इसमें रख लीजिएगा। उसके बाद जैसा कि मैं आपको हमेशा बताती हूँ, जब भी आप कोई दान करेंगे तो आप उसे पहले मिनसेंगे। और बहुत बार क्वेश्चन आता है कि मैम मिनसना क्या होता है, हाथ फिराना क्या होता है। तो देखिए जब आप इस तरह से अपना पल्ला ले लेंगे, थोड़ा सा जल लेके इस तरह से दो बार घुमा के इस तरह से जल छोड़ते हैं ना, इसे चुचकार लेते हैं, यानी कि प्रणाम कर लेते हैं, तो इसे मिनसना बोलते हैं, चुचकारना यानी कि उसे प्रणाम कर लेना। अब बात कर लेते हैं कि ये तैतीस ही क्यों, ग्यारह, इक्कीस, इकतीस, एक सौ एक क्यों नहीं, तैतीस ही क्यों है? या फिर अगर महीने के हिसाब से होने चाहिए तो तीस होने चाहिए, तब भी तैतीस क्यों? तो देखिए मैं आपको बता देती हूँ, अगर आप रोज का एक निकालते हैं तो महीने के हिसाब से तीस बनते हैं, तो तीस तो वो हो गए। इकतीसवां मालपुआ होता है कि अगर आपने कभी भी भूल वंश भी लड़की के घर का कुछ खा लिया है तो उसके लिए आप इकतीसवां मालपुआ दान करते हैं। क्योंकि हमारे हिंदू धर्म में ये मान्यता है कि जिस चीज का दान कर दिया जाता है फिर उसका हम उपयोग नहीं करते। आप कभी किसी को कुछ दान दे के आते हैं तो क्या आप वापस ले आते हैं कि लाओ ये रजाई मैंने तुम्हें दान दी थी, अब सर्दी आ गई तो लाओ मैं ओढ़ लूं, ऐसा नहीं होता ना। इसी तरह जब लड़की का कन्यादान कर दिया जाता है तो वो पराया धन हो जाती है, उसके बाद उसके घर का कुछ भी नहीं खाया जाता। और अगर भूलवंश आपने कभी ऐसा कुछ खा लिया, आपको उसका दोष लग गया, तो उस दोष के निवारण के लिए आप इकतीसवां मालपुआ दान करते हैं। बत्तीसवां मालपुआ अगर आपने किसी भी ब्राह्मण का या पंडित जी का या किसी भी ऐसे का कुछ खाया है जो आपको नहीं खाना चाहिए था, तो आपको उसका जो दोष लगेगा उसकी वजह से आप अपना बत्तीसवां मालपुआ दान करते हैं उस दोष के निवारण के लिए। तैतीसवां मालपुआ होता है कि अगर हमने कभी किसी के सूतक या पातक के घर का खा लिया। अब तो देखिए सूतक पातक को नहीं माना जाता, लेकिन पहले के जमाने में सूतक पातक का बहुत परहेज किया जाता था। जब किसी के घर में कोई मृत्यु हो गई हो या बच्चा पैदा होता हो तो उसे सूतक या पातक बोला जाता है। और ऐसे में अगर आपने किसी के घर का कुछ खा लिया तो वो दोष लगता है, तो उस दोष के निवारण के लिए हमें तैतीसवां मालपुआ दान करना होता है। अब बात कर लेते हैं कि इन्हें आपको दान किसे करना है, कब करना है। तो देखिए adhik Maas जब आपका लगता है, यानी कि मल मास या पुरुषोत्तम मास जब आपका शुरू होता है, तो आप इसे शुरू वाले दिन से लेके एक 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 करके पूरे महीने भी दान कर सकते हैं। रोज एक बनाइए और दान कर दीजिए, या फिर आप चाहें तो इकट्ठे भी बना सकते हैं। लेकिन अगर आप इकट्ठे दान कर रहे हैं, कर तो आप पूरे महीने में कभी भी सकते हैं, चाहे तो आप चौथे दिन कर दें, पांचवें दिन कर दें, लेकिन आप एकादशी वाले दिन नहीं करेंगे। ना आप जो है अंधेर की एकादशी वाले दिन करेंगे, ना चांदन की एकादशी वाले दिन करेंगे। आपको एकादशी तिथि को तो जरूर से देखना है। उसके बाद आप चाहें तो वैसे तो किसी भी दिन कर सकते हैं, लेकिन जो सर्वश्रेष्ठ तिथि बताई गई है वो बताई गई है अष्टमी, नवमी और उसके बाद चौदस और पूर्णमासी या फिर अमावस्या। इन तिथियों को सर्वश्रेष्ठ बताया गया है। लेकिन अगर आप इन पे नहीं करना चाहते तो फिर आप इसके अलावा बीच में कभी भी कर सकते हैं एकादशी को छोड़ के। आप विशेष रूप से ध्यान रखिएगा, आपको एकादशी वाले दिन नहीं करना है। अब बात कर लेते हैं कि आपको ये करने कब है, सुबह या शाम को। तो देखिए आप सुबह करें तो बहुत ही उत्तम है। सुबह जब नहा धो के आप पहले इन्हें बना लीजिए, मिनस लीजिए और दान कर दीजिए, उसके बाद आप खाना वाना खा सकते हैं। और अगर आप कई बार ऐसा होता है कि सुबह नहीं कर पाए हैं तो कोई दिक्कत नहीं, आप शाम को भी मुंह हाथ धो के कुल्ला करके और जो प्रदोष काल होता है उस समय पर इनका दान कर सकते हैं।
तो आप दिन का भी मैंने आपको बता दिया। उसके बाद बात कर लेते हैं कि आप इन्हें देंगे किसे। तो देखिए, सबसे पहले तो आपको अपने लड्डू गोपाल, अपने बांके बिहारी के आगे देना है, एक अपने भोलेनाथ को देना है, यानी कि आप इनको चढ़ा दीजिए, अपने घर के मंदिर में भी जरूर चढ़ाइएगा। उसके बाद आप या तो मंदिर में जो पंडित जी होते हैं ना, उनको दे के आ सकते हैं सारी चीजें, या फिर आप क्या कर सकते हैं, अगर कोई ब्राह्मण आपके घर के आसपास रहते हैं तो आप उन्हें दे दें, पंडित वगैरह। लेकिन आजकल का ऐसा है कि लोग लेते नहीं है या सोचते हैं पता नहीं क्यों दे दिया है, क्या करके दे दिया है। तो ऐसे में आप क्या कर सकते हैं, आप गौ माता को खिला सकते हैं। ये सबसे सरल तरीका है कि आप गौशाला चले जाएं या आपके आसपास कहीं गाय हो तो आप उन्हें खिला सकते हैं। तो आप पहले पूछ लीजिएगा, अगर आपके आसपास कोई गाय रखते हैं तो कि वो खिलाने दें तो आप उन्हें खिला दें, नहीं तो देखिए गौशाला तो आपके आसपास आपको हर जगह मिल ही जाएगी, आप गौशाला में जाके खिला के आ सकते हैं। तो देखिए, अब आपका ये डाउट भी क्लियर हो गया है कि आप खिलाएंगे किसे। और अगर आप किसी को मिनस के दे रहे हैं, आपके आसपास कोई ऐसे पंडित जी हैं या कोई है देने वाला, तो आप हो सके तो कांसी की थाली या कांसी के बर्तन में इन्हें रख के मिनस के तब दे, तो वो तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहता है। ऐसा माना जाता है कि अगर आप कांसी की थाली में मालपुए रख के मिनस के अगर adhik Maas या मलमास में देते हैं तो आपको पृथ्वी के दान करने जितना पुण्य की प्राप्ति होती है। और साथ में आप दक्षिणा भी रख देंगे। और अगर आप गौ माता को खिला रहे हैं तब आप इस दक्षिणा का क्या करेंगे, तो फिर आप इस दक्षिणा को जो है गौशाला में दान कर सकते हैं या जो गौ माता के लिए दान पात्र बने होते हैं आप उसमें रख सकते हैं। तो देखिए, इस तरह से बहुत ही सरल तरीके से आप adhik Maas मलमास में पुण्य अर्जित कर सकते हैं, मालपुओं का दान कर सकते हैं। तो वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, चैनल अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में जय सिया राम जरूर लिख दीजिएगा। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय सिया राम।